देखिए, जब हमारा हृदय ब्लड पंप करता है एओर्टा के थ्रू पूरे शरीर में, तो वो ब्लड वेसल्स के अंदरूनी वॉल पर एक प्रेशर लगाता है अंदर की ओर से, जिसकी वजह से ब्लड वेसल्स की वॉल में स्ट्रेच होता है, यानी ब्लड वेसल्स की इलास्टिसिटी बढ़ जाती है। इसे ब्लड प्रेशर कहते हैं, जिससे नॉर्मली एक्सपर्ट के अनुसार सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर 120 mmHg और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर 80 mmHg पर होना चाहिए। देखिए, जब हमारा हार्ट धड़क कर खून शरीर में फैलाता है तो ये केवल रक्त धमनियों पर ब्लड प्रेशर ही नहीं लगाता है, बल्कि एक वेव भी जनरेट होता है जो कि हर एक ventricle systole के साथ आर्टरी तक फैल जाती है। जैसे मानो जब दिल धड़कता है तो उसी धड़कन के साथ ही हमारी रक्त धमनियां भी फड़कती रहती हैं। हृदय की हर एक धड़कन के साथ हृदय लगभग 60 से 80 ml ब्लड एओर्टा के थ्रू पूरे शरीर भर में फैलाता है और जब हृदय पंप होकर ब्लड फैलाता है तब ब्लड उसके वॉल पर एक डिस्टेंशन और एलोंगेशन भी बनाता है, जो कि एक वेव के फॉर्म में पूरे ब्लड वेसल्स में फैल जाती हैं। ब्लड के फोर्स के साथ निकलने से ये वेव जनरेट होती है और हर एक बड़ी आर्टरी पर जाकर ये डिटेक्टेबल हो जाती है। देखिए, भारत में आपने कई ऐसे आयुर्वेदाचार्य और डॉक्टर को देखा होगा जो आपके हाथ को पकड़कर आपका nabz देखते हैं और ये बताते हैं कि आपको कोई बीमारी है या नहीं है। असल में वो यही वेव ही देखते हैं जिसे pulse कहते हैं या हमारा heart rate कहते हैं। देखिए, ये जो pulse रेट होती है यानी heart rate, वो केवल हमारे कलाई के आर्टरी पर ही नहीं देखी जाती है, बल्कि इस इमेज में जहां जहां आप देख पा रहे हो उन सभी जगहों पर उंगली रखकर आप अपने pulse रेट यानी heart rate को देख सकते हैं। इसके लिए आपको इन आर्टरीज पर उंगली रखकर एक मिनट तक इन पल्सेस को गिनना है, यानी इन पल्सेस की संख्या को गिनकर आप अपने pulse रेट को जान सकते हैं। आप अपने pulse रेट को जान सकते हैं कि आपका हार्ट एक मिनट में कितनी बार धड़कता है। जब ये दिल की धड़कनें 100 से ज़्यादा बार हो जाती है तो इसे टैकीकार्डिया कहते हैं और जब 60 से नीचे हो जाती है तो इसे ब्रैडीकार्डिया के नाम से जाना जाता है। देखिए, ये जो हमारे दिल की धड़कन है इसका रेगुलेशन कैसे होता है, यानी दिल की धड़कन कब तेजी से धड़कने लगती है और कब धीमे धीमे ये धड़कती है, ये बातें तय होंगी हमारे नर्वस सिस्टम से। नर्वस सिस्टम में भी हमारे ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम से। पर आपको ये बात हमेशा ध्यान रखना है कि कभी भी दिल की धड़कन का जनरेशन नर्वस सिस्टम के थ्रू नहीं होता है। दिल खुद से ही धड़कता है, उसके पास अपना खुद का एक कंडक्शन सिस्टम होता है। इसीलिए दिल को पूरे शरीर में एक यूनिक और सबसे महत्वपूर्ण दर्जा दिया गया है। देखिए, हमारा जो heart rate है, मतलब हृदय का धड़कना, वो दरअसल रेगुलेट होता है हमारे पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के जरिए। वो कैसे? देखिए, हमारे ब्रेन के मेडुला ऑब्लोंगेटा में हमारे हृदय के हार्ट बीट को रेगुलेट करने के लिए वैसोमोटर सेंटर होता है, जो कि हमारे शरीर के अनुसार सेंसरी इंफॉर्मेशन लेकर हमारे हृदय की गति को कम या तेज करता रहता है। देखिए, हमारे एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से जैसे ही कोई इंफॉर्मेशन आती है हमारे ब्रेन को, हाइपोथैलेमस और मोटर कॉर्टेक्स एक्टिवेट होकर हमारे वैसोमोटर सेंटर के जरिए सिग्नल भेजते हैं हमारे हृदय को तेज धड़कने के लिए। आप समझ गए होंगे कि ये सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम का हिस्सा है, क्योंकि सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम का काम हमारे हृदय की गति को बढ़ाना होता है। और दरअसल ये सिंपैथेटिक नर्व फाइबर होते हैं जो हृदय से जुड़े हुए होते हैं। हमारे थोरेसिक रीजन से निकलने वाली नर्व T one, T two, T three, T four जैसी नर्व होती हैं जो कि इन इम्पल्सेस को हृदय तक पहुंचाती हैं और ये हृदय की धड़कन को बढ़ा देता है। दरअसल ये ब्लड वेसल्स को कॉन्स्ट्रिक्ट करके हृदय की गति को बढ़ा देते हैं। देखिए हमारे एओर्टिक आर्च में और कैरोटिड साइनस में बैरो रिसेप्टर होते हैं और कीमो रिसेप्टर होते हैं जो ब्लड प्रेशर के चेंज होने पर और ब्लड में केमिकल इम्बैलेंस को सेंस करके ये इंफॉर्मेशन भेजते हैं वैसोमोटर सेंटर को, और ये वैसोमोटर सेंटर वेगस नर्व के थ्रू हमारे ब्लड वेसल्स को सिग्नल भेजता है डायलेट होने को, जिससे हमारे हृदय को कम मेहनत लगती है ब्लड को पूरे शरीर में पहुंचाने के लिए और हार्ट बीट कम हो जाती है। ये पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम का हिस्सा होता है। इसके अलावा जब हमारे राइट एट्रियम में वीनस रिटर्न यानी जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है तो भी हृदय को तेजी से धड़कना पड़ता है। इसीलिए इस स्थिति में सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम हमारे ब्लड वेसल्स को कॉन्स्ट्रिक्ट कर देता है, जिससे ब्लड पूरे शरीर भर में फैल सके, हमारे राइट एट्रियम में आने वाले वीनस रिटर्न को बैलेंस किया जा सके। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा।